बाल विवा का शिकार बनने जारी एक 16 साल की मासूम लड़की को बाल कल्यान समीती की अधिकारी और फ्रीडम फॉर्म की अधिकारी की मदद से बचाया चा सका इस बाल विवा की पुरी खटना की जांच पुलिस द्वारा चारी है हमारे भारत देश के अलावा विश्व के कई देशों में प्राचिन समय से कुछ ऐसी प्रताय चलती आ रही है जिसका लोगों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है खास कर लड़कियों पर और इन्ही में से एक प्रता है बाल विवा की कानून के अनुसार किसी भी बच्चे की निश्ट आयू से पहले यानि बच्चे के नाबालिक उम्र में उनकी शादी करना पाल विवा होता है यह एक रूडिवाधी प्रता है जिसे बाल विवा नाम दिया गया है या बच्चों के मानवाधिकारों को खत्म कर देती है इसी संपूर्ण जानकारी दी फ्रीडम फर्म के अधिकारी जॉयस मसी ने इस दोरान बाल कल्यान समीती के अधिकारी से इस बारे में जानकारी पूछी गई तो उन्होंने घटना किस तरीकी से हुई इसकी जानकारी दी इस दोरान उन्होंने ये भी बताया कि 16 साल की किशोरी का एक छोटा भाय भी है और उनके माता-पिता नहीं है जिसके चलते उन कि शोशल वर्कर शोशल वर्कर जॉशल वर्कर जॉय मसीय दौरा ये मालूम पड़ा कि एक माइनर लड़की की शादी हो रही है और सुबह 11 बजे शादी है तो मैं मेरा परीशे दे देता हूं मैं डिस्टिक चाहल्ड पोटेक्शन आफिसर मुश्ताक पठान और मेरे साथ विनोशेंडे सौरोक्षन आधिकारी हम लोगोंने हमारे जो हेड है डिस्टिकूमन चाहल्ड डेवलप्मेंट ऑपिसर श्रीमती अपरना को ले इनको इनको इनफरमेशन दी सुबह और उन्होंने निर्देश दी की तातकाड शादी रुखवाई जाए तो हमने तुरत हमा करने वाला जो वेक्ति था वो दिल्ली से था तो तो हमें डाउट हुआ कि हो शकता है यह दूसरा मामला हो सकता है फिर बच्ची की स्कूल से टीसी निकाली गई तो बच्ची सोला साल की नजर रही और चाहिल प्रोटेक्शन एक्ट जो है जब तक कि बच्ची की उमरा 18 साल पूरी नहीं हो जाती जब तक कि यह शादी नहीं किया जाती